आज Akshay Kumar की अगली पिक्चर ram setu का टीजर रिलीज किया। सबसे पहली बात, इस पिक्चर के हिसाब से ram setu है और वो हम पानी के अंदर देख भी सकते हैं। देखने पर अच्छा लगता है, परंतु प्रश्न ये उठता है कि ram setu को देखने के लिए बस पानी के नीचे जाना है, तो ram setu के होने ना होने पर इतना विवाद क्यों? मुझे लगता है कि ram setu है या नहीं है, ये ढूंढ निकालना इस पिक्चर की कथा नहीं है। ये पिक्चर इस प्रश्न का उत्तर ढूंढती है कि ram setu होने से क्या ये साबित होता है कि रामायण हुई थी, या फिर भारत और लंका के बीच में पुल तो पहले से ही था, बस रामायण नामक काल्पनिक कथा लिखी थी। भगवान श्री राम थे, ये साबित करना इस पिक्चर का मूल विषय हो सकता है। टीजर देखकर लगता है कि कुछ ऐसे लोग हैं जो नहीं चाहते कि भारत के महान इतिहास की सच्चाई दुनिया को पता चले, इसीलिए वो ram setu को नष्ट करना चाहते हैं। मुख्य पात्र जो Akshay Kumar प्ले कर रहे हैं, उसका ये काम है कि वो उन दुश्मनों को रोक ले। ये तब हो सकता है जब वो श्री राम के अस्तित्व का प्रमाण दे सके, इसीलिए वो और उसके साथी मोहनजोदारो हड़प्पा से लेकर ram setu तक खोज करते हैं। मेरे अनुमान से ram setu पिक्चर की ये कथा है। धन्यवाद।